पिछले टर्म पर हमने डैमेंशनल एनलैसिस पड़ा था उसमें में कुछ फंडेमेंटल चीजे सीखी थी बच्छों जैसे मास को रिपेजेंट करने का एक तरीका था हमारे पास उसको विदिन स्कॉयर ब्रेकेट लिखते हैं लेंथ का हमारे पास तरीका था स्कॉयर लिखते है ताइम को हम टी लिखते है यह क्वंटी का डेमेंशन फॉर्म निकाली ठीकल जैसे हमने अरिया का निकाला था तो स्कॉयर आज है और एर्या कोई भी हो सकता है तो सरकल के एरिया में क्या करेंगे उसमें हम ज लेते हैं पाइआए इसका डामेंशनल फॉर्मॉला मिकालेंगे हुए। हुझतला द्रबॅशन घृता है रधिया में बता कि लेक्राइब करते हैं इसको नहीं कटिनिवेशन फॉल भेंशन था तक करेंगे। बदाते हैं कि फिजी में बनते हैं न सब को चेक करने का तरीक है वो डाइन। यह तो वेक्टर होता है दैमेंशन होता है तो इसमें कुछ हमारे चुछ जैसे कि से बच्चों को प्रब्रम को प्रब्रम थीज में इस में इनिवर्सल ग्रेविटेशनल क्या होता है अब दखें इसको लिखने तरीका भी आना चाहिए यह तो जी है कुछ बच्चे यहीं लिख देते हैं डावेंशन वो गलत हो जाएगा अब लिखेंगे यह तो जी का फॉर्मुला आया अब लिखेंगे डावेंशनल फॉर्मुला ओफ जी एफ हमने निकाला था अगर एम एल माइनस तो मास इंटो एक्सिलरेशन और एक्सिलरेशन का हमारा आया था लिटी माइनस टू प्रैक्टिस करेंगे तो सब लर्म हो जाएंगे और आर इंदा रेडियस रेडियस इसे काइंड ऑफ लेंग ल की पावर टू डिवाइड़ फामुला हो यह गया लिकिने का दशूर कि यही गोगा उर लएते हैं कुछ कूछ कोन्टिटी देखिए कि और उन्कूंटिटिटीए लेते हैं कि इसमेंसे हम प्रेशर निकार नहुंद लिखते हैं क्या होता है प्रेशर का इस परका हम सब बच्छे इसंदिघ ciुआ है फॉर्स अपॉंट एयरिया पस सब धिंचार खहरे आएब आद धूर ऌई से्या प्रेशर का निकालना चाहें तो देखें गैस क्या होता है एडियल गैस कॉंस्टेंट समझाते हैं पिवी इकूल टू अंर्टी होता है और एकर वन मॉल के लिए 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 लेते हैं जिसमें एन की वैल्याई हो जाये तो पिवी इकूल टू क्या हो जाये लाउर्टी हो जाएगा यहाँ T का representation है, वो dimensional formula है time का, यहाँ T जो represent करता है वो temperature है, तो इस formula में हमें रहाद रखना पड़ेगा, where T is a temperature, और temperature के लिए जब उनने बनाया था तो क्या होना चाहिए, के होना चाहिए, अब देखे कैसे करते हैं, क्या हम इसको ऐसे लिख दे, P क्या है pressure, pressure का भी हम निकाला, M है, L-1, T-2, पिर यह V-volume, volume का कितना आएगा, LQ, divided by T क्या है, अब T में हमें साथ धान नेना पड़ेगा, यहाँ, T यहाँ पर temperature है, तो temperature के लिए क्या लिखना पड़ेगा, K लिखना होगा, और अगर हम K लिखेंगे, तो देखे क्या हैगा, M, L, यह minus 1 plus 3, कितना हैगा, 2, T की पावर कितना होगा, minus 2, और K की पावर कितना होगा, minus 1, यह dimensional formula बना, क्या है हमने सही लिखा, नहीं, इसमें कुछ error है, क्या error है, यह तो R की पावर हमने लिखे दिया, तो हमें क्या लिखना पड़े गाया, dimensional formula of R, यह तरीका हुआ थे, M की dimension कितनी माने जाएगी, यहाँ पर 1, L की कितनी होगी, 2, T कितना होगा, minus 2, और K कितना होगा, minus 1, तो इसमें K additional है, K में क्या चीज़ आगी, K में, Kelvin होता है, जो हम किसके बड़े रहे हैं, temperature की है, तो यह dimensional formula बनेगा, इसमें आएगा K की पावर, minus 1, एक यह था आपका, तो इसमें हमने यहाँ प्रेशर भी बना दिया है, हमने यह भी ले लिया, अब हम जिन-जिन को जो ले रहे हम को हटा देते हैं, उसके अलावा और लेते हैं, कोफिशन विसकॉस्ति क्या है, यह फ्रिक्शन है, यह internal friction होता है, लिकविड कैसे फ्लो करता है, अगर आपने के ढान से देखा होगा, इसमें से स्बसे जचानक चाहिजाद की लिकविड की होती है, Water की होती है, यह इस मिरिखक्यार की बेंकान के पह सब्सक्राइं यह इं को लिकविड को होता है, आगे पढ़ेंगे detail में इन में से बहुत सारी quantity ऐसी जो हम नहीं जानते थे आगे पढ़ेंगे इक्लास इसमें यहां कि अब डैमेशनल फॉर्मले पढ़ रहे हैं तो कॉफिशेंट और विस्कॉस्टी के लिए जो लिक्विड के बीच में फॉर्मले पढ़ेंगे भीट के पढ़ेंगें पर केक्लास जासे लिक्रास मेंद क्लास के फ्रिक्विक्रा प्रूर्प cachiar blueprint के चैंडा पनारानी इसको में यहां पर Hai यहां अजानी है प्या फेल्त और हमें इटा का dimensional formula निकालना है तो यह F upon A delta V upon delta X dimensional formula of eta, अब देखे, minus sin 2 के वर physically signify करता है कि यह जो direction force की, वो velocity के क्या है, opposite है, अगर liquid forward direction में जा रहा है, तो friction force क्या करेगा, अपोज करेगा, तो negative sin का dimension में कोई रोल नहीं होगा, F कितना हो जाएगा, MLT minus 2, area कितना हो जाएगा, L square, velocity कितना है, L T minus 1, divided by L, L से तो यह L कर जाएगा, is equal to M, L की power 2 है, उपर जाएगा, minus, और यहाँ T की power हो जाएगा, minus 1, so this is the dimensional formula of coefficient of viscosity, अगर काफी huge होगा, यह हमें learn भी करना पड़ेगा, अगर इसको learn कर लेंगे, तो ज्यादा आसान हैगा, अभी हमने बता है, कि यह mathematical parameter जो बताता है, तो लेंगे कितना force है, यह हम calculate कर लेते हैं, and for this stress is concerned, stress is again force upon area, यह भी pressure का जाएगा, stress और pressure दोनों का same रहेगा, इसका formula होता है, force upon area, यह बता है कि आपे detail में कौन से बना force होता है, यह normal भी हो सकता है, tangential force भी हो सकता है, elasticity में यूज करेंगे stress, that is force upon area, एक और quantity आती है, rate of flow, rate of flow, यह किसी liquid के लिए आता है rate of flow, जिसको हम V कहते हैं, basically it is volume per second, volume of liquid per unit time, that is called rate of flow, और अगर आप इसका dimensional formula निकालेंगे V का, then it will be LQ, volume LQ हो जाएगा, time है T हो जाएगा, LQ T minus 1, this is a rate, dimensional formula for rate of flow, volume per unit time, किसी unit time में, और second कितना volume liquid का flow कर जाए, किसी pipe से, that is called rate of flow, rate of flow भी हो जाएगा, अगर surface tension की बाद करें, we take next, surface tension, surface tension होता है, force upon length, surface tension is equal to force upon length, length, यह भी आगे जाके पढ़के ट्रेल में क्या होता है, यह किसी में liquid address की property होती है, जिसके वज़े से minimum surface area को को पाई करता है, जैसे example हम दे, rain drop है, उसके shape spherical होती है, क्यों होती है, cylindrical क्यों नहीं होती, conical क्यों नहीं होती, किसी भी given volume के लिए सबसे कम जो area जो होता है, वो होता है, sphere का होता है, आप calculate करते हैं, तो इसलिए जो tendency होती है, किसी भी free surface के, liquid के free surface के tendency होती है, to occupy or to have minimum surface area, उसको हम surface tension कहते हैं, और इस surface tension का, अगर हम dimensional formula निकाले हैं, इसको sigma b ले देते हैं, s b लिख देते हैं, t minus 2, यह dimensional formula हो गया, अब इसमें देखे एक आता है, moment of inertia आता है, similarly, moment of inertia, इसको भी हम पढ़ेंगे rotational motion में, basically mass का replacement है, linear motion में जो mass role play करता है, वो ही rotational motion में moment of inertia करता है, इसका formula होता है, mr square, और अगर dimensional formula निकालेंगे, m o i का, mass हो जाएगा, m l square, यह है अगरे आपका moment of inertia, torque थोड़े से आगी की चीज है, force into perpendicular distance, torque वो ऐसी physical quantity, यह भी replacement है, force का rotational motion, force required to move a body, torque is required to turn a body, to rotate a body, तो किसी भी धरवाजे को गर हम turn कर रहे हैं, उसके ओपर torque लगेगा, और torque का formula होता है, force into perpendicular distance, from the axis of rotation, और इसका dimensional formula अगर हम निकालेंगे, तो again, m l t minus, देखियो, force का कितनी बार हमने यूज कर लिया है, और यह distance l हो जाएगा, m l square t minus 2, यह dimensional formula बच जाएगा, angular displacement, देखिये, circular motion में, rotation motion में, linear displacement की जगए, बचेंज हो जाता है, angular displacement, अगर angular displacement लेंगे, angular displacement, कितनا होता है ? अगल है ? और यगल अगलकर लेते हैं, तो किसमें लेते हैं symbol? अंगल के लिए क्रू Bununら हमारा our Aряд है ए तो इसके लिए क्रान सब्सक्राहर बटनेगा? एसके दो वह बनेगा वईसे तो basically angle के लिए हम ले रहे है आर्क आपॉन, रिटियस यह फर्मुला बता है और आर्ग क्या इजे काइंड अफ लेंट एंड इस इज आइंड आफ लेंथ तो ल की पावर कितना हो गया जीलो हो गया और अगर विलास्टी लें एंगुलर विलास्टी अम ले इट इसको अंगुलर डिस्प्लेस्मेंट अपॉन टाइम और और अगर डैमेंशन लेस यह तो डैमेंशन लेस हो गया एल की पावर जीलो होगे और टाइम का कितना हो गया और यह क्या बनेगा बच्चों तो टी की पावर माहिनस यह बन जाए का फॉर्मुला अब देख एक इस सारे हमने बताए और फिजिक्स में जितने वी फिजिकल क सुना होगा हो मजीनियस में एक जैसा क्या प्रिंसिपल है इस प्रिंसिपल इन विच दा क्वांटिटी जाप सेम नेचर केंड और सब्ट्रेक्टेड देखिए अभी तक हम जो मैंतेमेटिक्स में बढ़ते आए थे एल प्लस एल कहीं में लिखते थे टू एल हो जाता था एंब प्लस एम तो हमें लिख देते थे एंब माइनस एम जीरो हो जाता है देखिए यहां इसमें चेंज करते हैं अगर हम स्क्वार ब्रेक्ट लगाते हैं तो ये लेंट का डेमेशनल फॉमुला है ये भी लेंट का डेमेशनल फॉमुला है और इट विल बी एक्वल टू लेंट में लेंट को एड़ कर सकते हैं तो लेंट में से लेंट को अगर माइनस करेंगे तो लेंगी इसी तरह से किसमें अपलाई कर सकते हैं मास पर भी अपलाई कर सकते हैं और Mणीनस M is equal to M दॉनर क्या है यह सिंपल मैदेमेटिक्स था जो भी तक हम पढ़के आए यह इसकी फिजिक्स है डायमेंशन में इनका मीनिंग है जैसे स्काइब रेकेट हम लगाते हैं इट मीन्स मास्क और यह प्रिंसिपल कहता है अगर हमें यह निकालना हो तो इसमें यह प्रिंसिपल इसको गिनाई करता है वह भी कंपेर भी कर सकते हैं जितने फिजिक्स के फॉर्मूले मनेंगे सब में यह प्रिंसिपल अफ हो सकता है जैसे हमां एक्जांप लेते हैं फिर्स एक्वेशन क्लास 9 में सब अच्छे पढ़ता है अब देखिए यू है और यह क्या इटी बीच में क्या साइं लगा आपने प और यह क्या होता है ती तो देखें यह आएगा लटी माइनस बाइनस वन में किसको एड़ क्या हुआ लटी माइनस वन का इसका मनदब यह एड करने की टेकनीक ठीक है सही है एक्रडिंग तो ददे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी तो इसका स्टेटमेंट है इस स्टेंट इस की आएगा काई आएगा क्राटी आएगा कर अवा क्या नितो ली ए शोग सबते की को विट्सम थिए तो लेह एगा तो इसका स्टेंटा लूटींग का?